सूरत के वराछा विस्तार में आंगणिया पेड़ी में हैदराबाद के व्यापारी से दो करोड़ रुपए की लूट के मामले में पकड़े तीन आरोपियों को क्राइम ब्रांच ने सात दिन के रिमांड पर लिया है। मामले की जांच कर रहे क्राइम ब्रांच के पुलिस निरीक्षक ललित वागड़िया ने बताया कि दिल्ली हजरत निजामुद्दीन दरगाह निवासी मास्टरमाइंड पिंटू कुमार झा, दिल्ली मयूर विहार निवासी सुमन सिंह व वडोदरा गोत्री अलमुकाम रेसिडेंसी निवासी शाहरुख वोहरा ने अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर बेहद नियोजित साजिश के साथ हैदराबाद के व्यापारी विनय जैन व उनके एजेंट मित्र लक्ष्मी नारायण को अपने जाल में फंसाया था। विनय जैन अपने रुपए निवेश करने चाहते थे। उन्होंने इस बारे में लक्ष्मी नारायण से बात की तो लक्ष्मी नारायण ने उन्हें बताया कि क्रिप्टो करेंसी के मार्केट में अच्छा मुनाफा हो सकता है। इस क्रिप्टो करेंसी एजेंट लक्ष्मी नारायण का वाई वाई दिल्ली के पिंटू झा से संपर्क हुआ। पिंटू झा ने उन्हें बताया कि अमेरिका में रहने वाले उसके भाई अमित के वॉलेट में यूएसटीडी कॉइन है, वह उन्हें कॉइन दिला सकता है, जबकि पिंटू का कोई भाई अमेरिका में नहीं है और न ही कोई क्रिप्टो वॉलेट था। विनय जैन सौदे के लिए तैयार हो गए। उसने ठगी व लूट की साजिश रची। इससे पिंटू के साथी शाहरुख ने वराछा थाने के ठीक सामने सेंट्रल बाजार में घटना से कुछ दिन पूर्व दुकान किराए पर लेकर फर्जी श्री सिद्धि आंगणिया पेड़ी शुरू की। अन्य कई शहरों में उसकी शाखाएं होने के बिल व रसीदें आदि प्रिंट करवा दी। फिर पिंटू ने लक्ष्मी नारायण और विनय को सौदे के लिए सूरत बुलवाया। उसने उन्हें बताया कि आंगड़िया पेड़ी में उन्हें सुमन मिलेगा। आंगड़िया होने के बाद वह क्रिप्टो करेंसी ट्रांसफर कर देगा। उसने दिल्ली से सुमन को भेज दिया। सुमन ने मोबाइल में फर्जी वॉलेट व ट्रांसफर के स्क्रीनशॉट बना रखे थे। विनय व लक्ष्मी नारायण अपने दोस्त साथियों के साथ आंगड़िया पेड़ी पर पहुंचे। आंगड़िया पेड़ी में उन्हें शाहरुख को रुपए गिन कर दिए। सुमन ने अपने मोबाइल में क्रिप्टो ट्रांसफर का स्क्रीनशॉट दिखाया, लेकिन लक्ष्मी नारायण के वॉलेट में क्रिप्टो करेंसी नहीं आई। इस बात को लेकर विवाद हुआ तो पेड़ी के बाहर मौजूद गिरोह ने अन्य साथी अंदर आ गए। उन्होंने विनय, लक्ष्मी नारायण व उनके साथी के साथ हाथापाई की और दो करोड़ रुपए भरे बैग लेकर फरार हो गए और हल्ला होने पर शाहरुख व सुमन भी वहां से रफू चक्कर हो गए। खबर मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और विनय को थाने ले गई। पुलिस को चकमा देकर थाने से रफू चक्कर हो गया। फिर अगले दिन लौटकर उसने दो करोड़ रुपए की लूट का मामला दर्ज करवाया। तो शाहरुख व सुमन के गिरोह में शामिल अन्य लोगों के बारे में उनसे पूछताछ में जुटी है। उनमें।